नमस्कार दोस्तों, D K three D home design में आपका फिर से एक बार स्वागत है। मेरा नाम डी के लोनकर है और मैं चैनल पर नए नए PLANS, नए नए DESIGNS और उसी के साथ साथ में होम डिज़ाइन के बारे में लगभग हर तरह की जानकारी लाने की कोशिश करता हूँ। तो आज भी आपके लिए एक छोटा सा प्लान लाया हूँ जिसका डिटेल मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। दो भाइयों के लिए हमने यह प्लान बनाया है और दो भाइयों का जो है प्लॉट का एरिया है thirty feet by sixty feet में है, है मतलब टोटल दो, दोनों मिला के जो thirty feet by sixty feet का जो प्लॉट का एरिया है ये दो भाइयों को मिला के है, मतलब एक ही प्लॉट है जिसमें हमने डिवाइडेशन करके fifteen feet by sixty feet में एक भाई का यूज और दूसरे भाइयों का भाई के लिए जो है fifteen feet by sixty feet में दूसरे भाई के लिए हमने प्लान बनाया है। तो प्लान की तरफ बढ़ने से पहले या स्क्रीन पर जो देख रहे हैं हमारे ऑफिस के नंबर है। अगर आपको प्लान की या डिज़ाइन की ज़रूरत है तो आप इन नंबरों पर कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सअप कर सकते हैं और हमारी क्या फ़ीस होती है, क्या प्रोसेस होती है उसकी आप डिटेल में जानकारी ले सकते हैं। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में जो बेल का आइकन है वह भी दबाइए ताकि हम जो भी नया वीडियो अपलोड करते हैं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और वह वीडियो आपसे मिस ना हो। तो देखिए स्क्रीन पर जो देख रहे हैं ये वो प्लान है जो आज हमने आपके लिए लाया है। प्लॉट का साइज़ जो है thirty feet by sixty feet है जिसमें दो भाइयों के लिए हमने प्लान बनाया है। तो प्लॉट का साइज़ जो है मतलब विड्थ जो है देखेंगे तो आप लगभग यहाँ से यहाँ तक देखेंगे तो थर्टी फीट है, ठीक है। मतलब फ्रंट जो है हमारा थर्टी फीट है और जो लेंथ है लगभग सिक्सटी फीट है, ठीक है। मतलब यहाँ से यहाँ तक देखेंगे तो आप ये सिक्सटी फीट है। Thirty feet by sixty feet में दो भाइयों के लिए यह प्लान बनाया गया है। और और प्लॉट का जो मेन रोड है हमारा ये एक ही साइड में है जो नॉर्थ फेस में है, ठीक है। मतलब ये जो दिशा है हमारी ये डायरेक्शन है नॉर्थ है, मतलब ये उत्तर की दिशा है। तो उत्तर की दिशा में नॉर्थ फेस में ही हमारा रोड है और बाकी की जो तीनों साइड्स है ये तीनों साइड्स जो है वो पैक है, आ, मतलब दूसरों की प्रॉपर्टी है, तो हमारी कोई भी जगह नहीं है ये जो है इस साइड में, ठीक है। तो देखिए मेन रोड है, मेन रोड से एक प्लान समझ लेते पहले स्टार्टिंग का। देखिए मेन रोड है, मेन रोड से हम जैसे ही एंट्री करेंगे तो यहाँ पे हमारा गेट रहेगा, मेन गेट रहेगा। इस मेन गेट को ओपन करेंगे तो हमें लगभग एरिया मिल रहा है यहाँ पे कार पार्किंग के लिए, ठीक है। ये एरिया भी काफ़ी बढ़िया मिला है, लगभग फिफ्टीन फीट एट इंच का है, मतलब आराम से हमारी कार जो है यहाँ पे पार्क हो सकती है। उसके बाद में यहाँ पे कुछ स्टेप चढ़ के इस वरांडे पर पहुँच जाएंगे। इस वरांडा जो ओटा है इस ओटे से हम इस वरांडे से हम लिविंग रूम में एंट्री कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा मेन डोर रहेगा लिविंग रूम का, ठीक है। और ये दो दोनों साइड में है देखेंगे तो यहाँ पे और यहाँ पे एक बड़ा सा हम विंडो लगा सकते हैं इस लिविंग रूम के लिए वेंटिलेशन के लिए, ठीक है। यहाँ पे विंडो बताना हम अभी भूल गए शायद, इसलिए यहाँ पे आप समझ सकते हैं। यहाँ पे हमें एक विंडो और यहाँ पे एक विंडो हम आराम से लगा सकते हैं।
उसके बाद में देखेंगे तो लिविंग रूम का साइज़ जो है हमें लगभग thirteen feet eleven inch by fifteen feet का आ, मतलब लगभग चौदह फीट बाय पंद्रह फीट का फोर्टीन फीट बाय फिफ्टीन फीट का यह लिविंग रूम का साइज़ है। तो काफ़ी बढ़िया साइज़ है प्लॉट के साइज़ के हिसाब से। और उसको जो है देखेंगे तो स्टेयर के जो है अंदर से आ, मतलब इसे हम डुप्लेक्स हाउस भी कर सकते हैं। यहाँ पे यहाँ से हमारी स्टेयर स्टार्ट होती है देखिए यहाँ पे और यू टर्न करके यहाँ पे यहाँ पे टर्न करके हम फर्स्ट फ्लोर पर मतलब इस स्लैब पर पहुँच जाएंगे, ठीक है। तो ये जो है इसका जो स्लैब रहेगा इस लिविंग रूम का स्लैब जो रहेगा वो ट्वेंटी फीट पे रहेगा, ट्वेंटी या ट्वेंटी वन जो भी आप ले सकते हैं, मतलब डबल फ्लोर पे रहेगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि देखिए यहाँ से हम यहाँ पे एंट्री करने के बाद जो है यहाँ पे गैलरी रख सकते हैं, ठीक है। और ये जो है ये गैलरी यहाँ तक भी रख सकते हैं हम। और जो बीच की जो जगह है यहाँ पे ये जो ओपन रहेगी, मतलब यहाँ पे जो हम ऊपर जो है फर्स्ट फ्लोर पर यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे जो खड़े रहेंगे तो यहाँ से हमें नीचे का जो है ये पूरा नज़र जो भी हमारे गेस्ट वगैरह जो भी है इस लिविंग रूम में वो नीचे जो दिख रहा है वो दिख जाएगा, ठीक है। मतलब ये है ओपन रहेगा। और उसके बाद में ऊपर जो है फर्स्ट फ्लोर का स्लैब जो है वो इस लिविंग रूम पे हम पूरा डाल देंगे, ठीक है। उसके बाद में फर्स्ट फ्लोर पर जो है दो ये इस सेम सेम रूम कर सकते हैं हम, किचन भी रख सकते हैं, बेडरूम भी रख सकते हैं। और ये लिविंग रूम का जो ऊपर का ये जो गैलरी रहेगी ये हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये किचन की जगह हम और एक बेडरूम रख सकते हैं, मतलब ये एक बेडरूम और एक बेडरूम फर्स्ट फ्लोर पर यूज़ कर सकते हैं, तो ठीक है। तो स्टेयरकेस का है जो मेरे हिसाब से ये स्टेयरकेस का जो पोर्शन है आपको समझ में आया है, ठीक है। स्टेयरकेस जो है हमारी स्टार्ट यहाँ से होती है। जो नए नए है बहुत सारे नए लोग हैं, नए व्यूअर्स है जिनको प्लान समझता नहीं, उनके लिए मैं यह डिटेल समझाने की कोशिश करता हूँ। जो एक्सपर्ट है, जो रेगुलर सिविल इंजीनियरिंग का जो नॉलेज है जिनका, वो तो झट से ही समझ जाएंगे, लेकिन जो नए लोग हैं उनके लिए मैं थोड़ा सा डिटेल में समझाने की कोशिश करता हूँ। तो फिर से ग्राउंड फ्लोर पे आप देख लीजिए, ये हमारा लिविंग रूम है। लिविंग रूम से हम स्टेयरकेस जो है फर्स्ट फ्लोर की तरफ जाने के लिए यहाँ पे हमारी स्टेयरकेस रहेगी अंदर से। और यहाँ पे जो है ये नीचे जो है ये सोफ़ा सेट वगैरह हम लगा सकते हैं। और या ये जो वॉल रहेगी, ये वॉल ऊपर इसके नीचे पूरे ये वॉल जो है ये ओपन रहेगी, तो इसके नीचे हम टीवी यूनिट लगा सकते हैं, मतलब टीवी के लिए, एलईडी के लिए ये ये जो वॉल है ये यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में देखेंगे तो यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद हम बाथरूम में पहुँच सकते हैं और टॉयलेट में पहुँच सकते हैं, ठीक है। टॉयलेट बाथरूम का जो है यहाँ पे एक डोर बताया गया है, यह डोर ओपन करके ये आर्च बताया गया है यहाँ पे यहाँ पे डोर नहीं लगेगा। ये इस पैसे से यहाँ पे आ जाएंगे तो यहाँ पे हम बाथरूम यूज़ कर सकते हैं और ये टॉयलेट यूज़ कर सकते हैं। और ये बाथरूम और ये टॉयलेट के लिए जो वेंटिलेशन की ज़रूरत होती है, मतलब ये ये जो टॉयलेट का जो स्मेल वगैरह है, यहाँ पे बाथरूम का भी जो स्मेल वगैरह है वो बाहर निकलना चाहिए, वो घर में ना फैले, इसलिए हमें यहाँ पे ओपन डक्ट देते हैं हम पीछे की साइड में। ये जो है ओपन टू स्काई रहेगा, मतलब यहाँ पे हम छत छत नहीं डालते हैं, यहाँ पे स्लैब नहीं डालते हैं, तो यहाँ से जो भी स्मेल वगैरह है, जो भी एयर है वो यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है। मतलब जो स्मेल है वो अंदर नहीं बचेगा, इसलिए ये जो है ओपन डक्ट जो है रखना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद में देखेंगे तो यहीं पे एक डोर बताया गया है इस बेडरूम के लिए, तो nine feet by ten feet का इस बेडरूम का साइज़ है। तो इस बेडरूम का जो डोर है यहाँ पे बताया गया है, और अगर आप चाहे तो यह जो है यह क्लोज करके इस साइड में भी लगा सकते हैं, यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। मतलब यहाँ से हमारी बेडरूम में एंट्री हो सकती है। तो ये आपके हिसाब से ये नॉमिनल आप थोड़े बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं इसमें। और इस बेडरूम को वेंटिलेशन जो है इस साइड में दिया गया है, पीछे की साइड में, क्योंकि ये जो है यहाँ पे देखिए वॉश एरिया जो बताया गया है, यहाँ पे भी हम स्लैब नहीं डालते हैं, क्योंकि आजू बाजू में जो है तीनों साइड में जो है दूसरों की जगह है, तो हमें वेंटिलेशन की ज़रूरत होती है, मतलब उजाले की और हवा और उजाले की यहाँ पे ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे हम ओपन डक्ट रखते हैं, मतलब यहाँ पे हम स्लैब नहीं डालते हैं, यहाँ पे छत नहीं डालते हैं, ये ओपन टू स्काई रखते हैं, ठीक है। यहाँ से फिर हमारे किचन को और इस बेडरूम को वेंटिलेशन मिल जाएगा। उसके बाद में लास्ट में जो है हमारा किचन है। देखिए यहाँ पे जो किचन है, किचन का साइज़ जो मिल रहा है हमें ten feet by nine feet six nine nine feet sorry ten feet by nine feet का ये किचन का साइज़ है। तो काफ़ी बढ़िया साइज़ है प्लॉट के हिसाब से। और ये जो जगह है यह जो है आने जाने के लिए रहेगी। तो किचन का size ten feet by nine feet का है और एक विंडो यहाँ पे दिया गया है किचन को, क्योंकि यहाँ पे हमने ओपन डक्ट रखा है। और तो ये जो है एरिया ये ओपन डक्ट रखा है, यह जो है यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे एक डोर दिया गया है, तो ये जो डोर है यह डोर ओपन कर दे कर देंगे हम और यहाँ पे वॉश एरिया यूज़ कर सकते हैं, मतलब यहाँ पे बर्तन वगैरह धोने के लिए ये जगह यूज़ कर सकते हैं। और ये जो है ओपन टू स्काई रहेगा, मतलब ऊपर यहाँ पे छत नहीं रहेगी, तो यहाँ यहाँ पे हमें उजाला और हवा आ जाएगी, ठीक है। तो इस किचन को यहाँ से वेंटिलेशन मिल जाएगा। तो ये जो है इस टाइप इस टाइप में एक भाई के लिए ये पूरा प्लान जो है हमने बनाया था एक भाई के लिए, और दूसरे भाई के लिए सेम प्लान रिपीट किया गया है। मतलब ये प्लान में और ये प्लान में कोई भी फ़र्क नहीं है। आप देखेंगे तो लगभग सेंटर से हमने एक वॉल बनाई है, नाइन इंच की वॉल है ये, और उन दोनों का यहाँ पे डिवाइडेशन किया है। तो ये जो है लगभग fifteen feet by sixty feet का जो एरिया मिल रहा है, ये एक एक भाई के लिए मिल रहा है यहाँ पे fifteen feet by sixty feet का। और दूसरे भाई के लिए जो है एरिया मिल रहा है हमें fifteen feet by sixty feet का, मतलब सेम एरिया है, डिवाइडेशन किया है thirty feet by sixty feet में। और इनका भी प्लान देखेंगे तो देखिए इनका जो है एंट्री यहाँ से हो जाएगी और यहाँ पे एक डोर सॉरी यहाँ पे डोर मेन गेट रहेगा और यहाँ से कार, यहाँ पे कार पार्किंग हो जाएगी। और ये स्टेप चढ़ के इस वरांडे से इस लिविंग रूम में एंट्री करेंगे। और स्टेयर के जो है सेम है, देखिए यहाँ से स्टेयर के स्टार्ट होती है और यहाँ पे पहुँच जाते हैं हम। और यहाँ से देखेंगे तो हम बाहर भी ऊपर जो ये यहाँ पे जो स्लैब रहेगा, इस स्लैब स्लैब पर यहाँ से निकल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये जो डॉटेड लाइन बताई गई है, ये जो डॉटेड लाइन है ये लगभग यहाँ तक चाहिए। तो यहाँ से यहाँ से जो स्लैब रहेगा ये ऊपर, ये स्लैब से हम यहाँ से बाहर निकल सकते हैं। इस स्लैब पर ये जो पोर्च है, ये कार पार्किंग के ऊपर जो हम स्लैब डालेंगे यहाँ पर पहुँच जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद में ऊपर जो है, ऊपर जो है सेम आपको यहाँ पे एक बेडरूम और यहाँ पे एक बेडरूम बना सकते हैं, टॉयलेट बाथरूम सेम रख सकते हैं, ठीक है। ये जो डोर है ये डोर चेंज कर सकते हैं, इस साइड यहाँ पे भी रख सकते हैं या तो इस साइड में भी रख सकते हैं। और नीचे जो है ये किचन है, सेम दिया गया है, nine feet to ten in nine by ten feet का ये बेडरूम दिया गया है और ten feet by nine feet का ये किचन दिया गया है। तो इस टाइप में यह thirty feet by sixty feet में दो भाइयों के लिए हमने यह प्लान बनाया था। या DUPLEX HOUSE PLAN भी हम कर, कर सकते हैं, इसे छोटा सा डुप्लेक्स भी बना सकते हैं या छोटा सा DUPLEX HOUSE कर सकते हैं। और fifteen feet by sixty feet में मतलब बहुत ही छोटे एरिया में हमने यह पूरा प्लान एडजस्ट किया है। आशा करता हूँ कि यह प्लान जो है आपको डिटेल में समझ में आया है और पसंद भी आया है। अगर आपको यह प्लान पसंद आता है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आपको लगता है यह प्लान आपके कुछ काम का नहीं है तो किसी और के लिए प्लीज़ यह फॉरवर्ड ज़रूर करें, मतलब शेयर ज़रूर करें। यह हो सकता है इस प्लान से किसी न किसी को कुछ ना कुछ फ़ायदा हो, तो किसी और के फ़ायदे लिए फ़ायदे के लिए प्लीज़ हमारा हर वीडियो आप शेयर करने की कोशिश ज़रूर करें। और इसी प्रकार के लगभग हज़ारों प्लान्स और डिज़ाइंस और उसी के साथ साथ में होम डिज़ाइन के बारे में लगभग हर तरह की जानकारी हमने इस चैनल पर ऑलरेडी अपलोड की है। आप हमारे चैनल के अंदर जा सकते हैं और हमारे सारे पिछले सारे वीडियो आप चेक कर सकते हैं। उसमें आपको लगभग हज़ारों की तादाद में प्लान्स डिज़ाइंस मिल जाएंगे। और उसी के साथ साथ में होम डिज़ाइन के बारे में भी बहुत सारी जानकारी हमने यहाँ पे देने की कोशिश की है। तो आशा करता हूँ कि आप जो है आज हमारा चैनल सब्सक्राइब करेंगे और हमारे पिछले सारे वीडियो आप चेक करके आप शेयर करने की कोशिश भी ज़रूर करेंगे। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपने जो आपका कीमती समय दिया है उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।